Hey Welcome Back, I am Vivek Bindra, Motivation Speaker, Leadership Consultant and Business Coach अपने Brand Promise के मताबिक, मैं फिर से एक Problem Solving वीडियो लेके आया हूँ Strategy बड़ी सफलता नहीं देती, Execution बड़ी सफलता देती है मैंने पीछे 20 साल, 2 साल पहले लगबग Execution पे एक दो वीडियो डाले थे आज क्योंकि नीचे कहीं Questions आए, यह Important Business Oriented Question है कि Execution किया कैसे जाए, इसके बारे में मैं Leadership Funnel में बहुत बात करता हूँ कुछ Glimpse आपको यहीं दूँगा, क्योंकि आप Free Videos देखते हैं और हर वीडियो में कोई नो कोई Problem Solve करने की मेरा प्रयास रहता है Execution यह क्या बला है, किसी भी Company के अंदर Execution आप चार स्टेप्स में कर सकते हैं अगर यह चार स्टेप्स आप प्रैक्टिस कर लें, जिस भी Department में उसकी स्पीड बढ़ जाएगी अगर आप First Mover हैं या Last Mover हैं, कोई फरक ने पड़ता, आप Fast Mover हो जाएंगे, यह निश्चत है कैसे बना जाए वो Fast Mover, Execution के चार स्टेप्स ध्यान दीजेगा, लिख लीजेगा, Notes बना लीजेए, वीडियो को Back and Food करके बार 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 देखिए फिर भी कोई सवाल रह जाए नीचे जरूर पूछ लीजेए So quickly, पहला step है, MEG, MEG का मतलब क्या हुआ, Most Essential Goal यह Most Essential Goal क्या होता है, यह वो गोल है, अगर आपने सब कुछ अचीव कर लिया, यह छूट गया, Game Over अगर आपका सब कुछ छूट गया, लेकिन यह अचीव हो गया, बात बन सकती है यह लिए कि Most Essential Goal, यह वो गोल है, आप बाकी सब को छोड़ करके भी इस पे फोकस करना चाहेंगे Focus on what matters the most, golden statement, come on, if you want to write it down जयान दीजिए, इसके notes बना लीजिए, इस वीडियो के Focus on what matters the most, हर जगे समय नहीं लगाते, सौ जगे, एक फुट गड़ा खोदने से पानी नहीं मिलता एक जगे सौ फुट गड़ा खोदने से पानी मिल सकता है, Focus on what matters the most तो पहला, department का, या division का, या organization का, जिसका भी आप execution कर रहे हैं, उसका most essential goal लिख लीजे Most essential goal के बाग, second step, अब मेरे actions देखेगा, effort score and result score, one more time, come on, effort score and result score, effort score and result score, effort score और result score अलग अलग कर दीजे, कोई भी goal अगर आप अचीव करना चाहते हैं, उसमें effort क्या लगेगा और result क्या आना चाहिए, ये दोनों पहले से ही लिख लेजे, क्या expected है आप से, जैसे इंडिया और पाकिस्तान का World Cup Cricket Final हो रहा हो, पाकिस्तान ने 99 run मारे 50 over में, तो इंडिया को 300 run चाहिए, अब 300 run है result score, expected, और effort score क्या है, 6 run per over, अगर 6 run per over मारते रहे, मारते रहे, 300 पे पहुँच जाएंगे, तो हर एक department का, हर एक employee का effort score और result score अलग अलग कर लीजे, इसके बाद तीसरा step आ when they have a scoreboard, one more time, come on, ध्यान दीजे, people play differently when they have a scoreboard, scoreboard, इसलिए, क्योंकि लोगों को जीतने का शौक है, आप scoreboard बना के उनको जिताने का प्रयाशा,